इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कूलर के मोटर के होलसेल के प्राइस के बारे में और साथ ही साथ जो हमारा कूलर में वाटर पंप लगता है, पानी वाला जो नीचे से पानी ऊपर तक ले जाता है, उसके होलसेल के रेट के बारे में। तो दोनों का ही रेट देखेंगे और आपके डिस्प्ले पे ये जो कूलर की मोटर अभी लगी हुई है, इनका भी प्राइस साथ ही साथ देखने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिए ताकि आपको होलसेल प्राइस पता चले। होलसेल प्राइस का मतलब ये होता है कि आपको एक स्पेसिफिक क्वांटिटी रहती है बल्क वाली, वो उठाना पड़ता है। अगर आप इसमें बल्क क्वांटिटी ना उठाकर अगर आप रिटेल की क्वांटिटी उठाते हैं तो ये जो प्राइस है ना सर, ये लगेगा ही नहीं आपको कोई, इससे हायर प्राइस आपको अप्लाई हो जाएगा। अगर आपका ऑर्डर बल्क में है या होलसेल में है, तभी आपको मैं आज की वीडियो में जो प्राइस बताने वाला हूँ वो अप्लाई होगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं पानी के मोटर के बारे में। तो देखिए, पानी के मोटर हमारे कूलर में, सभी कूलर में लगते ही है। तो मार्केट में जो अवेलेबल है पानी की मोटर, वो अभी हमारे मार्केट में तीन तरह के मोटर अवेलेबल है। आपके डिस्प्ले में भी शो हो रहा है, एक तो दो फीट की मोटर है, एक तो चार फीट की है और एक तो छः फीट की है। तीनों तरह की मोटर आती है। अभी मोटर की प्राइस किस पर वेरी करती है? मोटर की प्राइस वेरी करती है उसमें किस कौन से तरह का मैग्नेट लगा है। उसमें अगर न्यू मैग्नेट है तो प्राइस हायर लेवल पे चली जाती है और उसमें लोकल वाला यानी फिर यूज़ वाला, यूज़ किया हुआ ओल्ड वाला जो मैग्नेट है उस वो अगर लगा कर दे रही है कंपनी किसी भी वाटर पंप वाली, वो प्राइस आपको सीधी सी बात है वो डिक्रीज हो जाता है, कम हो जाता है। तो मैं आपको हमारे पास में जो पंप है उसकी प्राइस बता देता हूँ। हमारे पास जो अवेलेबल पंप है वो फ्रेश मैग्नेट में अवेलेबल है, यानी कि वो यूजलेस मैग्नेट नहीं है, मतलब यूज़ किया हुआ मैग्नेट नहीं है। आपको फ्रेश मैग्नेट में ये प्राइस मैं बता रहा हूँ। दो फीट की पाइप गिरेंगी फोर्टी फाइव रुपीज़, चार फीट की प्राइस गिरेंगी सिक्सटी रुपीज़ और छः फीट की पाइप, छः फीट पंप की प्राइस गिरेंगी one fifty rupees. Forty five rupees, sixty rupees और वन फिफ्टी रुपीज़, ये तीनों पंप की प्राइस हो गई दो फीट, चार फीट और छः फीट की। ठीक है, अभी ये पंप हमारे हो गए हैं। अब बढ़ते हैं हम हमारे मोटर की तरफ। तो हमारे पास जो मोटर अवेलेबल है, तो मोटर में ये देखिए आपके डिस्प्ले पे शो हो रहा है, मैं एक एक इसका नाम बता देता हूँ। मार्केट में इतने ही मोटर रेगुलर चलते हैं, ठीक है। रेगुलर में ये जो डिस्प्ले पे शो हो रहा है आपको पूरे मोटर, रेगुलर मोटर इतने चलते हैं। अगर आपके पास इतने मोटर है अवेलेबल, आपके दुकान में से कोई भी कस्टमर रिटर्न नहीं जा सकता। ठीक है दोस्तों, अभी मोटर के प्राइस के बारे में बात करते हैं तो हमारे पास बच्चा कूलर की जो मोटर की प्राइस है वो एल्यूमिनियम में दो सौ रुपये और कॉपर में है तीन सौ रुपये। ये जो बच्चा कूलर की मोटर है छोटी वाली, इसकी एल्यूमिनियम में दो सौ रुपये और कॉपर में तीन सौ रुपये की प्राइस हमारे पास अवेलेबल है। उसके बाद हमारे पास है ये जो है वन टेन की मोटर है, ये ये वन टेन की मोटर है। वन टेन की मोटर की प्राइस आपको गिरेंगी हमारे पास, इसमें दो तरह के मोटर आती है, एक तो राइट हैंड और लेफ्ट हैंड, सीधी चाल और उल्टी चाल, दो तरह के चाल इसमें आते हैं वन टेन की मोटर में। वन टेन की मोटर यानी प्लास्टिक का जो कूलर होता है उसमें ये वन टेन की मोटर लग जाती है। मार्केट में नहीं है, पिछले साल से आई है, कई लोगों को पता नहीं है मोटर कौन सी ऐसे बोलते हैं, लेकिन कोई बात घबराने की बात नहीं, हमारे पास अवेलेबल है। मात्र साढ़े चार सौ रुपये में एल्यूमिनियम में मिलेंगी।
<coughs> इसमें कॉपर में हमारे पास अवेलेबल नहीं है। एल्यूमिनियम में चार सौ पचास रुपये में आपको वन टेन की मोटर मेरे पास से अवेलेबल हो जाती है। उसके बाद इसमें राइट हैंड और लेफ्ट हैंड दोनों का ही सेम प्राइस लगेगा, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। उसके बाद मार्केट में सबसे ज़्यादा चलने वाला सेमी की मोटर जो है वो है बेरिंग वाली। ये जो मोटर है ये बेरिंग वाली मोटर है। बेरिंग वाली में आपको एल्यूमिनियम की मोटर नहीं मिलती, इसमें आपको सिर्फ कॉपर की गिरेंगी और कॉपर में आपको ये आठ सौ रुपये की हमारे पास मिलेंगी, जो कि बेरिंग में रहेंगी, दोनों साइड में इसमें बेरिंग रहेंगे और बढ़िया रिस्पॉन्स है, एक नंबर कस्टमर रिव्यू इसमें दे रहे हैं, ठीक है। उसके बाद एक इंच जो सेमी की मोटर है हमारी, एक इंच किट की मोटर, इसमें हमारे पास एल्यूमिनियम की जो मोटर आती है तो एल्यूमिनियम की मोटर की प्राइस हमारे पास पड़ेंगी आपको तीन सौ रुपये। तीन सौ रुपये में एक इंची किट की मोटर पड़ने वाली है। और ये जो कॉपर की मोटर है, कॉपर की मोटर आपको पड़ेंगी हमारे पास से सात सौ रुपये की मोटर। सात सौ रुपये में आपको एक इंची सेमी की मोटर पड़ जाएंगी, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हमारे पास है अठारह जीसी की मोटर। ये जो मोटर है ना, ये आपको पैंतीस से चालीस फीट तक हवा लंबी फेंकती है। इस मोटर की खासियत है अठारह इंची जीसी मोटर कहते हैं इसको। ये मोटर आपकी, यानी समझ लीजिए अगर आपने पैंतीस फीट तक अगर हवा ले जानी है आगे, आप इसको लगाइए, बढ़िया मोटर है, बढ़िया रिस्पॉन्स है। इसमें क्या है, एल्यूमिनियम की मोटर नहीं आती, इसमें आपको प्रॉपर कॉपर की ही मिलेंगी। क्रॉप जो हमारे पास कॉपर की इसके रेट है वो है एक हज़ार रुपये। एक हज़ार रुपये में आपको ये मोटर मिलेंगी। इसका जो सेट आता है, बाकी का जो कंप्लीट जो सेट है वो इसके साथ नहीं आएगा, सिर्फ ये मुंडी आएंगी। जो कंप्लीट मोटर बोलते हैं, ये कंप्लीट नहीं, आगे की खड़ी मुंडी सिर्फ आपको एक हज़ार में हमारे पास से अवेलेबल हो जाती है। उसके बाद हमारे पास है पंद्रह इंची एग्जॉस्ट। पंद्रह इंची एग्जॉस्ट बहुत ही कम चलता है, उससे अच्छा है अठारह इंची एग्जॉस्ट लगा लेते हैं लोग और खुश रहते हैं। फिर भी हमारे पास पंद्रह इंची एग्जॉस्ट की प्राइस आपको बता देता हूँ। पंद्रह इंची की प्राइस पड़ेंगी आपको आठ सौ रुपये एल्यूमिनियम में, कॉपर में पड़ेंगी एक हज़ार रुपये इसकी। यह है अठारह इंची एग्जॉस्ट मोटर, कॉपर में आपको गिरेंगे ये बारह सौ रुपये की और एल्यूमिनियम में गिरेंगे आपको ये नौ सौ रुपये की। नौ सौ रुपये की आपको एल्यूमिनियम में गिरने वाली है और बारह सौ रुपये आपको कॉपर की मिलेंगी। आपको मैंने बच्चा कूलर बताया है, वन टेन बताया है, ये जो बेरिंग वाली मोटर है इसमें एल्यूमिनियम एक इंच एल्यूमिनियम और कॉपर की बताया है, अठारह जीसी मोटर बताया है, पंद्रह इंची और अठारह इंची एडजस्ट, ठीक है। कॉपर और एल्यूमिनियम इसमें भी दोनों आते हैं, इसमें भी कॉपर और एल्यूमिनियम दोनों आते हैं। इसमें सिर्फ कॉपर आएगा, इसमें कॉपर एल्यूमिनियम आएगा एक इंची में, इसमें बेरिंग वाली में सिर्फ और सिर्फ कॉपर आएगा, इसमें एल्यूमिनियम आएगा, कॉपर नहीं आता वन टेन में, ठीक है। और बच्चा कूलर में तो आपको दोनों तरह की मिल जाएंगी, एल्यूमिनियम और कॉपर। तो कुछ इस तरह से हमारे पास के जो अभी है रेट है सीजन के, हो सकता है इन फ्यूचर ये दस पंद्रह दिन में और बढ़ जाए या फिर कम भी हो जाए, ठीक है। मार्केट के डिपेंड हिसाब से करता है ये कि रेट वेरी क्या करते हैं। ऐसा नहीं कि ये प्राइस आज भी है, कल भी है, परसों भी है, हो सकता है ये प्राइस आज के बाद बदल भी जाए, ठीक है दोस्तों। तो अभी क्या है, ऑर्डर बुकिंग का मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपको इनमें से कोई भी मोटर अगर लेनी है तो उसकी मिनिमम क्वांटिटी एक हज़ार पीस की होनी चाहिए। अगर आपको ये भी मोटर लेनी है या फिर वन टेन की मोटर लेनी है, कुछ भी, एक हज़ार पीस की आपको क्वांटिटी होनी चाहिए।
मान लीजिए आपको वन टेन की मोटर लेनी है, ये साढ़े चार सौ की है, ठीक है, साढ़े चार सौ गुणिला हज़ार, साढ़े चार लाख का आपका बिल बन रहा है। साढ़े चार लाख का बिल अगर बन रहा है तो हम क्या करते हैं, आपके हज़ार पीस की क्वांटिटी है तो ये हम हमारे खुद का ट्रक है हमारे पास, तो उस ट्रक से आपके एड्रेस तक हम पहुंचाते हैं। सबसे पहले हम जो ट्रांसपोर्ट का खर्चा है वो दो तीन हज़ार या फिर पाँच हज़ार जो भी लग रहा है वो आपसे रिसीव कर लेते हैं और जो भी उसके बाद साढ़े चार लाख का जो पेमेंट है, इसमें ट्रांसपोर्ट का भाड़ा अलग लग रहा है आपको, ठीक है, ट्रांसपोर्ट अलग है और साढ़े चार लाख जो जैसे इसके है बिल बन रहा है वो साढ़े चार लाख अलग है। तो जो ट्रांसपोर्ट का खर्चा है वो हम सबसे पहले ले लेते हैं, उसके बाद जो इसका जो पेमेंट है वो कैश में लेते हैं जब आपका माल ये आपके घर में पहुंच जाता है तब। अगर कोई कस्टमर नेट बैंकिंग या फिर एन ई एफ टी जो आर टी जी करते हैं उससे वो भी हमारे पास एक्सेप्ट है, वो भी हम एक्सेप्ट करते हैं। जैसा कस्टमर का डिमांड होगी कि हम भैया इस मेथड से पेमेंट कर रहे हैं, उस मेथड से पेमेंट आपका हो जाता है। ऑर्डर लगाने के बाद हो सकता है पंद्रह दिन भी लगे, बीस दिन लगे, एक महीना लगे। ऐसा नहीं है कि अगर आपने आज ऑर्डर लगाया तो कल आपको माल मिल जाएगा। कम से कम आपको इसमें क्या होता है, एक एक महीने का वेटिंग पीरियड रहता है, एक महीने के बीच में आपको ये माल मिल जाता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा कि आपने आज ऑर्डर दिया और कल परसों मिल जाएगा, बिल्कुल नहीं। आपको ऑर्डर ये लगाना पड़ेगा, उसके बाद एक महीने तक वेट करना पड़ेगा। कभी कभी एक महीना लगता है और कभी दस पंद्रह दिन में ही हम पहुंचा देते हैं। तो आपको पेमेंट का मतलब तो समझ में आ गया कि आपको किस तरह से पेमेंट करना है। ऑर्डर देने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको एक WhatsApp नंबर दिया है और इस जो चिलर Spare Part है उसको ख़रीदने के लिए मैंने आपको वेबसाइट की लिंक भी दी है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और ये वीडियो पे शो भी हो रहा है नीचे। आप उस लिंक पे जाकर भी कूलर के Spare Part खरीद सकते हैं। और अगर आपको इनका ऑर्डर देना है बल्क में तो वीडियो में जो नंबर आ रहा है आपको डिस्प्ले पे WhatsApp नंबर, इसमें आप अपना एक तो आ, कितने पीस चाहिए वो लिखिए, आपका एड्रेस दीजिए, हम पिन कोड पिन कोड चाहिए उसमें, आपका नंबर चाहिए और नाम चाहिए और दुकान का नाम चाहिए। और उसके बाद हम आपको ट्रांसपोर्ट का खर्चा बताते हैं, इतना लग रहा है ट्रांसपोर्ट खर्चा, उतना आपको पे करना होगा। सबसे पहले ट्रांसपोर्ट खर्चा पे करने के बाद हमारा ट्रक आपके यहाँ आता है और उसके बाद आपको ये जो पेमेंट है इसका मोटर का फुल्ली वो आपके शॉप में या फिर आप जहाँ भी बुला रहे हैं वहाँ पे आपको ये पेमेंट फुल्ली करना पड़ता है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से इसका मेथड है। अगर आपको ऑर्डर देना चाहते हैं तो आप हमें ऑर्डर दे सकते हैं, हम सारे एक्सेप्ट कर रहे हैं अभी ऑर्डर। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इस तरह के कुछ नए वीडियो से, तब तक के लिए धन्यवाद।